बारह मई के ईश्वर में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि ऊंचा बाप, परमात्मा ऊंचा है, ऊंचे हम, हमें अपने को नीचे नहीं देखना है, हम उनके बच्चे हम भी ऊंचे हैं। और ऊंचा कार्य, जो हमारा कार्य कर रहे हैं, हम सेवा कर रहे हैं, वो भी ऊंचा कार्य है। इस स्मृति से शक्तिशाली बनने वाले बाप समान भवा, बाप समान बनना है। जैसे आजकल की दुनिया में कोई वीआईपी का बच्चा होगा तो वह अपने को वी भी वी वी I P समझेगा, लेकिन बाप से ऊंचा तो कोई नहीं है। परमात्मा तो V V V V I P है और हम अगर वी आई पी बन गए तो उतना ही काफ़ी है। हम ऐसे ऊंचे से ऊंचे बाप की संतान, ऊंची आत्मा है। परमात्मा अगर वी वी आई पी है तो हम वी आई पी हैं एटलीस्ट, ऊंची संतान है। अब इसमें वी आई पी तभी मिलेगा जब हमारे अंदर thoughts, वर्ड्स एंड एक्शंस जो हमारे हैं, इसमें संकल्प, बोल और कर्म हमारे परमात्मा के समान हो एटलीस्ट। यह स्मृति शक्तिशाली बनाती है। क्या, क्यों शक्तिशाली बनाती है? बिकॉज रचयिता ने ऐसी ऊंच सोच, बोल और कर्म के द्वारा सृष्टि को रचा। सृष्टि को रचा मतलब कि अपवित्र से पवित्र बनाया। रचना तो कभी हुई नहीं थी क्योंकि ये सदाकाल से सृष्टि रहती है। साइंस भी कहती है ऊर्जा को ना बनाया सकता है ना बिगाड़ सकते हैं। उसी तरह से परमात्मा ना कभी बने थे ना कभी खत्म हो गए, हम आत्मा ना कभी बनी थी ना कभी खत्म होंगी, ये खेल ना कभी बना था ना कभी खत्म होगा, बस ये रीस्टार्ट हो जाता है, खेल चक्कर घूम जाता है बस, कोई स्टार्टिंग लाइन और फिनिश लाइन नहीं है इसमें, रीस्टार्ट, फिर घुमा फिर रीस्टार्ट। तो परमात्मा ने रचा अपनी सोच, बोल और कर्म से। तो परमात्मा चाहते हैं हमारी भी दृष्टि, बोल, कर्म वैसे ही हों, तब जाके हम वीआईपी बनेंगे एटलीस्ट। हम ऐसे ऊंचे से ऊंचे बाप की संतान, ऊंची आत्माएं हैं। ये स्मृति शक्तिशाली बनाती है। ऊंचा बाप, ऊंचे हम और ऊंचा कार्य। ऐसी स्मृति में रहने वाले सदा बाप समान बन जाते हैं। सारे विश्व के आगे श्रेष्ठ और ऊंची आत्माएं आपके सिवाय कोई नहीं है, इसलिए आपका ही गायन और पूजन होता है। omshanti.